स्मार्ट क्लासे विद शोफा आज हम करने जा रहे हैं बैलून पेंटिंग आप देख रहे होंगे इसके लिए मैं वाटर कलोर्स चाहिए और वो मैंने ऑलरी थोड़ थोड़ पानी के साथ करके रख दिये इसके बैलून पेंटिंग तो दो चोटे बैलून आपको चाहिए होंगे घर में वैसे भी बच्चों के लिए आप बैलून लाते हैं तो आपको उसमें अलग से कुछ लेने की जरुरत नहीं है कुछ भी नहीं करना है सिंपल है बहुत सिंपल है और इतनी अच्छी लगती है अपको ऐसा लगेगा कि अगर आप वैसे लाएं पेस्टिल कलर्स जो होते हैं जो आप मतलब कपड़ों में भी यूज़ कर सकते हैं आपका जो बेबी है देकें ड्रॉब ब्यूटिफल टेब लगेगा नोड़ा अगर आप ऐसा नहीं करना चाते हैं पॉर देफन यूज़ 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 लगाई और उसको डिप करके आप यूज़ कर सकते हैं इसमें देखें येलो उसमें जो है आगे मैं थोड़ा बैलून जाथा बड़ा फुला दिया था उस वज़े से अतन बानती है दो पॉर्शन यूज़ करके देखें कितने अच्छा परेंट आ रएं सम्थिंग लाइक एससे असे बहुत अच्छा लंगता रही एंगे इन्जोफ्य और और्व्क्ष भी नहिं चाहिए समें कुछ बीन इसमें नहीं सब्कुँछ आपको घर में अव herum वहलें आप एक चीज नोटिस करेंगा मेरी सारी वीडियोस में वही सब चीजें हैं जो आप घर में मिल जाती हैं आपको अलग से कहीं जाने की ज़रत नहीं है जैसे कि इसमें मुझे आप भी ऐसे यूज करके काम कर सकते हैं ज़रूरी नहीं है कि आपको सब कुछ the best चाहिए you are not making a video if I am making a video still I am not using that तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपको ऐसा ही चाहिए आप में चीज है जो बच्चा सीकर है जो he is enjoying क्योंकि हमारा मेरा इस चैनल में और आपका जो in your personal life main focus है your child कि उस इसको interesting लगना चाहिए उसको मजा आना चाहिए और वो चीज के लिए useful होनी चाहिए अब यहां पेस वाले orange बिलून में ने दो color mix करके किये वे ऊपर मैंने तो red सा किया हूँ है देखिए अब यह final जो पूरा coloring कर दिया गया है और उसके बाद देखिए कितना अच्छा लग भाई यह ओल